उम्र उसकी जवानी या बुढ़ापा निर्धारित नहीं करती है। जिस समय 22-23 साल की लक्ष्मीबाई झांसी के किले से कूदकर बच्चे को पीठ में बांधे हुए और ग्वालियर तक दोनों हाथों से तलवारें चलाते हुए ब्रिटिश शासन का मुकाबला किया, उस समय जगदीशपुर में 90 वर्ष के कुंवर सिंह अपने हाथ से एक हाथ में तलवार लेकर दूसरे हाथ को काटकर गंगा में फेंक रहे थे, क्योंकि जहर नहीं फैल जाए शरीर में। तो हम जवानी किसको कहेंगे? हम सुनते आए हैं अस्सी लाख अस्सी घाव लगे थे तन में, फिर भी व्यथा नहीं थी मन में। तो जिनको अस्सी घाव लगे हुए थे वो तो अस्सी बरस के थे, और पता चले कोई बीस साल का ही है और उसको डर लग रहा है घर से बाहर निकलने में ही। तो लेकिन इसके बाद भी जो आम नौजवानी है, जिसकी भुजाओं में ताकत है, जिसके बाजू फड़कते हैं, जिसका गर्म लोहू है, उसको यह फैसला करना पड़ेगा कि उनके जीवित रहते समाज के अंदर पीड़ित वर्ग के साथ कोई अन्याय नहीं हो पाए। यौवन वह जो खेला करता है नंगी तलवारों में, यौवन वह जो जलता रहता है जलते अंगारों में, यौवन वह जो लक्ष्य न भूले फंसे न जंगली माया में, यौवन गाता सदा भैरवी लू लपटों की छाया में।
बहुत शुक्रिया सर हमारे साथ में इतनी सारी जानकारी साझा करने के लिए और बताने के लिए कि जातिवाद और पॉलिटिक्स को हम मिलाना नहीं चाहिए। आ, मैं धन्यवाद करना चाहूँगी सर आपका कि आपने फर्स्ट इंडिया पर आकर इतनी सारी बातें हमारे साथ साझा की।
आपको बहुत बहुत शुक्रिया एक अच्छे इंटरव्यू देने के लेने के लिए और एक अच्छे जर्नलिस्ट के रूप में आपका मैं स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं और फर्स्ट इंडिया परिवार और उसके नेतृत्वकर्ता श्रीमान जगदीश चंद्रा जी के प्रति आभार व्यक्त करता हूं।
बहुत शुक्रिया सर। इसी के साथ।